Welcome back people, आप लोगों का स्वागत है आज फिर ब्लेक बॉक्सिंग चैनल में आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी चीज की जो काफी डिमार्ड में चल रहा है इंद में ये है एक वाइफाई एक्स्टेंडर जो के आपके वाइफाई की रेंज को बढ़ाता है अगर आपके दूसरे कोने में घर के वाइफाई नहीं आता है तो यह एक्स्टेंडर में दोוסेंग अवाइफाई करता है उस उसकोने में रेभीउ करने वाले हैं लेकर 5G Band के स्पीड जादा अच्छी होते हैं उसमें क्राउड काम होता है तो आपको स्पीड अच्छी मिलती है इसके आउड़ा अच्छी मिलती है तो चलिए फिर बोक्स को देखते हैं यह वाइफ रेंज एक्सेंडर है बूस्ट करता है आपके वाइफा के सिगनल को सामसे लगता है यहां पर आपको सीविल नमबर अगरा देखने को मिल जाता है और यहां पर थोड़ा बहुत आपको आईड़ा दे रख है और है किसी इसे कौन-कौन से बटाना इसके लिए उतना इंट्रेस्टिंग नहीं है जितना इंट्रश्टिंग ये आपका एक्स्टेंडर है तो चलिए फिर इससे खुल की देखता है तो फिर हमने इंबॉक्स कड़ लिया है, वह सिर्फ के अदर से इस के अंदर निनकलता है वह neighborsторов और ये हमारे दिवाइस है यह कि ऐसा लिखता है डिपर के अंदर चली कबसे बाँर निकाल देखता है अगर आपाप देखें तो यहांपे छाल लाइटे हैं जो आपको हल्प करती है कालेटीन की है अर 25 नैशियर रख़लेट कहा है अगरों के लिए खुरीप निदयता आपके लिए लिए अफिर किया लिए जैस अभ पर एक मिनिट के बाद फावर लाइट क्रियन हो जाएगी और फिर हम अपने लेक्टॉप यहां फिर कम्प्यूटर पर जाएंगे एक्स्टेंडर का सेटफ विजार्ड इस्टार्ट करने और अब हमारे लेक्टॉप के उपर आ चुके हैं यहां पर हमें वाइफाई का ऐकन दिखेंगे अगैजिए वाइफ़धाल था सिर्ञार हो तो सब्छुमरे रिखेंगे तो फिर हमारे सप्कशाचेट के तेक अपनकेमं नाम से एक वाइफई हम उसे जा सुखण के ब्लाक्ष और यहां से विगया सब्सक्रार्ण 10 अब ना यागर हम उना आपको कोई वरी करने के ज़वरत नहीं है आप ब्राउजर में जाकर इसे मैनुली टाइप कर सकते हैं www.mywifiext.net और यह लिंक आपका same webpage खोल देगा जहां पर आपको जाके new extended setup के उपर क्लिक करना है जैसे आप new extended setup के उपर क्लिक करेंगे आपको next step के तरफ लेकर जाएगा और वहां पर आप proceed करना होगा फर्दर steps के साथ इस step के अंधर आपको netgear के साथ एक account क्रेट करना पड़ेगा email, password वगेरा चीज़ा आपको यहां पर डालनी पड़ेंगे और अगर आप एक साथ दर डाल देते हैं तो हमें next को पर क्लिक करना है next step के अंधर आप से पुझेगा क्या आपको genie के help ले नहीं है फिर आप manually करना चाहिए मैं recommend करूंगा कि आप genie के help ले और वह कापी आसान पड़ेगा यहां पर आपको कुछ इस तरह से दिखेगा इस स्क्रीन के अपर आपके आसपास जो भी वाइफाइब लेवल है उस वाइफाइ को सर्च कर रहा है तो जित्ते भी आपके आसपास वाइफाई होंगे उससे स्कैन करके आपके सामने डिस्प्ले कर देगा है यहां टॉप प आपको नेट्सट पर क्लिक करना है यह वही वाइफा उगए जो आपकी घर करना ओल्रेड़ी है और जिसा आप एक्स्टेंड करना चाहते है तो इस सेलेक करने के बाद नेट्स्ट करिए अब यहां पर आपका जो एक्जिस्टिंग एंटरनेट है एक्जिस्टिंग पासवर्ट डालने के बाद हम next के उपर क्लिक करेंगे और फिर आपको यह सकेन देखने के मिलती है यहां पर आप चाहें तो आप अपनी extender के SSID चेंज कर सकते हैं चाहे तो जो default है वह भी रख सकते हैं और चाहे तो आप अपने नाम पर भी से रख सकते हैं और यहां पर आप पासवर्ड भी चूज कर सकते हैं तो आप default password जो आप के router का है वह भी रख सकते हैं और चाहे तो आप custom password आप अपना अलग से लगा सकते हैं और चाहे तो इसके उपर कोई password भी नहीं रख सकते हैं तो उसके लिए आपको नन सेलेक्ट करना होगा और यह चीज आप दोनों के साथ कर सकते हैं 2.4G और 5G यह दोनों पर आप कर सकते हैं यह सेट करने के बाद आपको next के पर क्लिक करना होगा अब यह सेटिंग्स को एपलाई कर रहा है जो कि हमने इसके उपर सेट करी है यह थोड़ा सा टाइम देता है और आपको next page पर लेके चलता है जहां पर आपको सारी डिटेल दिखाता है इस डिटेल करना आप पूरा रीड कर सकते हैं और रीड करने के बाद प्लिक दर कंटि पर लेकर आता है अगर आपने कोई डिवास कनेक नहीं करा है तो यह आपको जिखाएगा अधर वाइस आपको फिनिश दिखाएगा अब हमारे टेक्स्टोप पर जाके देखते हैं कि हमें एक्स्टेंडर दिख्टाइग के नहीं दिखता है अभी यह करेंट्ली दूसरे व वाइफाई के तरह कनेक्ट हो जाएगा और आपको वाइफाई सिकनल जिता आपके राउटर के थूँ आता है उतना ही फास यह एक्स्टेंडर के थूँ भी चलेगा इसे चेक करने के लिए हम प्राउजर पर जा सकते हैं और ब्राउजर पर जाके हम कोई सी वीबसाइट को कर देख सकते हैं तो गूगल हमारों खुल रहा है यहां पर काफी आराम से और यह कनेक्टेट भी दिखा रहा है और से क्योट इस फुली वाकिंग है इससे पहले कि हम इस वीडियो को खतम करे में आपको दिखाता हूं कि एक्स्टेंडर के पर कौन-कौन से लाइट है जली ằng रहा है देलिए है और सुर्ण कि एक्सराह